बिहार में बहार है बीना मांजी सब बेकार है जी हाँ आप नीज फोरनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंदना बिहार में जो अभी राजनीती हलचल मची हुई है इन तमाम चीजों के बीच जीतना मांजी के द्वारा एक पोस्टर डगाया गया है और उस पोस्ट के पोस्टर में देख सकते हैं कि जीतना मांजी का एक पत्सवीर संतोच कुमार सुमन जो राश्टी अधियक्षय हम पार्टी के उनकी तस्वीर लगी है और बिहार में मांजी बिना मांजी सब्वेकार है यानि जितना मांजी जो है क्रेडिट अब लेना चाह रहे हैं कि जिस तरह से बिहार में अगर बहुमत पेस किया जाता है तो तमाम छेत्रिये पार्टी हो या फिर जो बड़ी पार्टियां हो वो अपने तमाम बहुमत को पेस करने के लिए एक अब रार मच गया जितना मांजी का जो है लालू प्रशाद यादों के तरफ से प्रस्ताव आया हाला कि जितना मांजी ने कहा कि हम उस प्रस्ताव को ठुकरा दिये हैं अब यह कितना सच है अब तो जितना मांजी ही बता सकते हैं और लालू प्रशाद यादों ही इस बात का खुलासा कर सकते हैं लेकि इन तमाम चीजों के बीच जो बिहार में राजनीती गतिविधी अभी है वर्तमान में तमाम लोगों की फोकस बिहार की राजनीती पर्टी की हुई है इसी करम में अब महागडबंदन से नितिसकुमार का मोह भंग हो गया है ये कोई पहली बार नह हैं और एक बार फिर से वह जो है महागडबंदन से अलग हो चुके हैं माना जा रहा है कि अब कुछ ऐसा नहीं महागडबंदन में बचा हुआ है क्योंकि अब सभी के सूर अलग हो गए जो कल तक जद्यू आज एडी का गुनगान किया करता था हर चीजों पर जो है समर्थ संधिया करता था आज अब वैसी परिस्टियां रही नहीं आप कॉंग्रेस की बात कर लें या फिर लेफट पार्टियां कि यह पार्टियों क्या ही अगर बात हम कर ले तो अब तमाम लोगों के बीच अब पहले वाली सिती नहीं रही अब नितिस कुमार इंडिये के हो पूर्ण है और कल बिहार में बहुत बड़ा होने वाला है इसलिए उन तमाम चीजों को आप तक पलपल का ख़बर दे रहा है और आगे भी देता रहेगा इसलिए आप सभी दर्सकों से मेरा अनुरोध है कि आप निश फॉर्णेशन पर बने रहे इसी क्रम में आप देख सकत है तस्वीरों के माध्यम से कि जितना मांजी के तरफ से जो है बड़ा होडिंग लगया गया है और इस फो बिकार है यानि कि जितना माजी एक ऐसे दुलर हुआ हैं बिहार की राजनीती में कि उनके बिना बिहार की राजनीती में धूरा माना जाए ऐस अहम पार्टी ने इस स्लोगन के साथ दर्साया है वहीं आपको बता दें कि जिस तरह से नितिश कुमार कई लंबे समय से देखा जाये तो नितिश कुमार जो है वह फोकस कर रहे थे कि आर जेडी के नेताओं का क्या एक्टिवीटी है तो आप जरा एक बार गौर करेंगे कि जैसे ही बिहार में एंडिये की सरकार गिरी थी और महागडबंधन की सरकार बनी थी कुछ ही दिनों के बाद राज़त के तमाम नितिश कुमार पर कई तरह के बयान देते रहें अभद्र भासा का भी प्रयोग किया गया था लेकिन इन तमाम चीजों को जो कहा जाये कि घ जितनामांजी ने यह बताया है कि जितनामांजी को अगर साथ रखते हैं उसमें ही भलाई है और जितनामांजी के बिना कुछ भी संभव नहीं है देखे हम लोगों की मांग कारिकरताओं के तरफ से है हमारे निता मुस्तैदी के साथ प्रधान मंत्री जी के निड़ने के साथ खड़े हैं लेकिन हम पार्टी जिस तरह से गरीब गुरुवों की बात करती है और गरीब गुरुवों के बीच में काम करती है वैसी परिस्ति कि जो एक आकांच्छा है उसकी पूर्ती जरूर होनी चाहिए हमारे नेता प्रधान मंत्री जी की निर्णे के साथ खड़े हैं लेकिन हम कारकरताओं की इक्छा है कि पार्टी को कम से कम दो मंत्री पर मिलने चाहिए